Welcome back everyone. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज के जो पीएसएल का मैच होगा लाहौर और क्वेटा के बीच, इसके बारे में। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट मैच है और देखिए ध्यान से देखना वीडियो को, क्योंकि जनरली आज अगर कोई अच्छा मैच है ना वो यही है, और उसका रीज़न भी है क्यों ये अच्छा मैच है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। और ये वीडियो है ना आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला पॉइंट तो जो मैंने कल आपको बात बोली थी कि पीएसएल के अंदर आपके लिए गिव अवेज आने वाले हैं, तो मेरे भाई जिस बंदे ने इस वीडियो पे पहला लाइक और पहला कमेंट किया, दूसरा लाइक और दूसरा कमेंट किया, तीसरा लाइक और तीसरा कमेंट किया, उन सभी को, तीनों लोगों को कॉन्ग्रेचुलेशन पूरी IKM फैमिली की तरफ से, क्योंकि वो लोग गिव अवे विन कर चुके हैं। आने वाली पीएसएल की वीडियोस में भी ये गिव अवे रहेंगे। लेकिन एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, इस वीडियो में अभी भी दो गिव अवे अवेलेबल है, जिसमें एक गिव अवे पाँच हज़ार रुपये का है और एक है प्रोडक्ट का गिव अवे। और आप ये कैसे विन कर सकते हो वो हम आगे देखेंगे। ये गिव अवे केवल उन लोगों के लिए हैं जो कि चैनल के सब्सक्राइबर्स हैं और जो वीडियो को लाइक करेंगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, ताकि ये जो बचे गिव अवे ये आप विन कर सको और आने वाली वीडियोस में भी गिव अवे रहेंगे तो वो भी आप विन कर सको। और उसके अलावा जो कल वाला मैच था, जो आपको पता ही होगा पाकिस्तान सुपर लीग पीएसएल के अंदर जो कल रात वाला मैच था, उसमें मोबाइल का गिव अवे भी मैंने आप सब के लिए रखा था, क्योंकि संडे था, तो उसमें भी एक बंदा विनर आया था मेराज अहमद। तो कॉन्ग्रेचुलेशन उसको भी पूरी IKM फैमिली की तरफ से मोबाइल फ़ोन विन करने के लिए। चार से पाँच दिन में उसके घर पे मोबाइल डिलीवर्ड हो जाएगा। वो अमेजोन के ऊपर डिपेंड है कि वो कितने दिन में जो है डिलीवरी करेगा। अब देखिए इस मैच में कौन-कौन से, ये मैच काफ़ी अच्छा है, मैं पहले ही क्लियर कर दूं। इन्वेस्टमेंट आप इस मैच में चाहे टीम लाहौर बैटिंग करे चाहे बॉलिंग करे, मतलब कुछ भी हो, आपको ये मैच खेलना है, अच्छा मैच है ये। अब देखिए इस मैच में जो ट्रम्प कार्ड प्लेयर है और कैप्टनसी के वाइस कैप्टनसी के कौन बेस्ट ऑप्शन है, कैसी टीम बनानी है, क्योंकि इस मैच में है ना एक तो गेम आपका फंसेगा कैप्टन वाइस कैप्टन को लेके। अगर टीम लाहौर पहले बॉलिंग करती है तो थोड़ा आपके लिए आसानी हो जाएगी, क्योंकि Shaheen Afridi captain vice captain option में आ जाएगा। लेकिन लाहौर की बैटिंग होगी तो फिर आपको थोड़ा सोच समझ के कैप्टन वाइस कैप्टन करना होगा। मतलब आप ये वीडियो देखोगे ना, आपको सारी चीज़ें समझ में भी आएगी, प्लस में ये फ्री फोकट के गिव अवेज भी मिलेंगे। तो वीडियो जो है ना वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ट्राई करना अभी से लेके पूरा आप वीडियो देखो। और उसके अलावा जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए वो सब्सक्राइब भी कर लेना, ताकि आने वाली वीडियोस भी मिले और जो गिव अवेज है वो भी आप लोग, मतलब जो विनर आएंगे ना वो भी सब्सक्राइबर्स ही आने वाले हैं। एंड हाँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, जो Telegram Channel से नहीं जुड़े तो मेरे भाई मैच की जो फाइनल टीम होगी ना वो आपको Telegram Channel पे मिलेगी। जो फाइनल पिच रिपोर्ट आएगी, गद्दाफी स्टेडियम पे मैच होगा। तो अब क्योंकि आज बारिश के भी चांस है, तो आ, मतलब किस तरीके का विकेट होगा, मतलब कहाँ किस पिच पे ये मैच खेला जाएगा, मोस्टली तो मुझे लगता नहीं है कि कोई पिच को ये चेंज करेंगे, सेम पिच पे मैच होना चाहिए। तो एक्सपेक्टेड जो पिछले दो मैचेस में यहाँ पे परफॉर्मेंस हुआ था वही सेम चीज़ आप एक्सपेक्ट करना, ठीक है।
बाकी फिर भी कुछ भी अपडेट आता है, कोई प्लेयर नहीं खेलता है इंजरी वगैरह का प्लेइंग इलेवन वगैरह में, तो वो अपडेट और फाइनल टीम जिसके साथ मैं इन्वेस्टमेंट करूंगा वो वो आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। तो आपको करना क्या है, टेलीग्राम ज्वाइन करना है, जिसके दो तरीके हैं। पहला है डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है और दूसरा कमेंट बॉक्स में मैंने लिंक दिया है। बात करते हैं हम इस मैच में इन्वेस्टमेंट की, तो इन्वेस्टमेंट आपको करना है लीग इलेवन एप्लीकेशन पे, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जहां पे पीएसएल के अंदर आपके लिए पांच लाख का लीडर बोर्ड भी चल रहा है और उसके अलावा सबसे कम कॉम्पिटिशन, सबसे कम एंट्री फीस आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। बहुत अच्छा एप्लीकेशन है, जिसने भी डाउनलोड नहीं किया है वो डाउनलोड कर लेना। सबसे पहले वेन्यू की हम बात करते हैं, तो देखिए वेन्यू के बारे में ज़्यादा बात करने की नीड है नहीं। दो मैचेस यहाँ पे हुए हैं, पहला और दूसरा पीएसएल, तीसरा मुल्तान वाला तो मुल्तान क्रिकेट ग्राउंड में हुआ था। तो यहाँ पे आप ये मान ला कि देखिए ये जो मैचेस हुए थे ना इस वेन्यू पे, वो ये दो हैं, जिसमें पहला मैच जो है लाहौर और इस्लामाबाद के बीच था, इस्लामाबाद की टीम जीत गई थी, और दूसरा क्वेटा और पेशावर जलमी के बीच था, जिसमें क्वेटा की टीम जीत गई थी। पेशावर ने भी अच्छा स्कोर किया था लेकिन बस चेंज नहीं हो पाया। ओवरऑल आप ये मानना कि ये जो विकेट है ना, ये बैट्समैन के लिए बहुत अच्छा है, बॉलर्स के लिए केवल स्पिनर्स के लिए कम होगा, बाकी पेसर्स के लिए भी अच्छा है, और बैट्समैन के लिए तो फिर वो कोई से भी लेफ्टी राइटी, मतलब ज़्यादा बाउंड्रीज का डिफरेंस है नहीं। आप ये मान लेना कि एक बैटिंग विकेट के हिसाब से आपको टीम बनानी है। बाकी ये बादल थोड़े से रहेंगे इस मैच में, हालांकि लिखा हुआ ऑलमोस्ट क्लियर है, लेकिन बारिश के चांस रहेंगे, ये चीज़ ध्यान देना, ठीक है। पिछला जो मैच था यानी कि ये क्वेटा और पेशावर का, इसमें एक तो रनआउट इंक्लूड था, उसको तो काउंट करना मत। दस विकेट लिए थे बॉलर्स ने, सात विकेट लिए थे पेसर्स ने और तीन विकेट मिले थे स्पिन बॉलर्स को। और उसके अलावा लाहौर की टीम अपना पिछला मैच हार के आ रही है, जो कि इनका मैच पहला ही, जो मतलब टूर्नामेंट का पहला मैच था वो इन्हीं का था इस्लामाबाद से, जो कि ये हार गए थे, ठीक है। और क्वेटा की टीम जो कल मैच खेली थी, पहला मैच इन्हीं का था, और ये लोग जो मैच को है जीत के आ रही है। अब देखिए टॉस विनर टीम बैटिंग करे बॉलिंग करे, मोस्टली तो मेरे अकॉर्डिंग तो बॉलिंग करनी चाहिए। उसका रीज़न क्या है, क्योंकि ये एक बैटिंग विकेट है और चेजिंग यहाँ पे आसानी से होना चाहिए। बाकी मैंने बैटिंग फर्स्ट इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि पिछले मैच में बैटिंग करने वाली टीम जीती थी। अब ऐसा वैसे जहां तक आइडिया है ना, बॉलिंग करनी चाहिए टीम को, क्योंकि जहां पे अच्छा खासा स्कोर हो रहा हो तो चेजिंग आसानी से होनी चाहिए। बाकी देखते हैं क्या बैटिंग बॉलिंग आएगी टीम की। देखिए सी मुझे लगता नहीं है कि कोई चेंज होगा, क्योंकि ये टीम बहुत आसानी से जीत के आ रही है, ठीक है। देखिए जेसन रॉय और सऊद शकील पिछले मैच के सबसे बेहतरीन प्लेयर रहे थे, ये ओपन करेंगे। फिर रिली रोसो, देखिए अब आपको एक चीज मैं बता दूं, ये जो प्लेइंग इलेवन बैटिंग ऑर्डर है ना, ये क-, मतलब गेम की कंडीशन के हिसाब से चेंजेस होते रहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आप देखो शेरफेन रदरफोर्ड को चौथे पे मेंशन किया है, लेकिन अगर इनके टॉप ऑर्डर के विकेट जल्दी चले गए, जैसे सऊद शकील और, अ, जेसन रॉय पावर प्ले में आउट हो गए, तो अब शेरफेन रदरफोर्ड चौथे पे नहीं आएगा, अब शेरफेन रदरफोर्ड आएगा मोहम्मद वसीम की जगह, और चौथे पे या तो सरफराज अहमद या ख्वाजा नाफे। ये मतलब होता क्या है, ये जो बैटिंग ऑर्डर है ना, ये पिछले मैच के बेस पे जो पिछले मैच में हुआ था, लेकिन चेंजेस की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है। तो आपको क्या देखने को मिल सकता है, चौथे नंबर पे सरफराज अहमद आ सकता है। और मैंने लिया भी था पिछले मैच में, मैंने क्वेटा की तरफ से सरफराज अहमद को लिया था, अगर आपने मेरी टीम यूज की हो तो, लेकिन इसकी बैटिंग नहीं आई थी और आनी भी नहीं चाहिए थी, क्योंकि भाई जिस तरीके से मतलब रन बन रहे थे, विकेट गए नहीं थे, तो हिटिंग चाहिए थी और सरफराज अहमद का कोई काम नहीं था। लेकिन अगर विकेट चले जाते, जैसे जेसन रॉय से ज़्यादा उम्मीद होती नहीं है, लेकिन फ्लैट विकेट था, अच्छा स्कोर किया, तो उस केस में सरफराज एक मस्ट नीडेड प्लेयर होगा। हालांकि मैंने आज जो है ना कोई ट्रम्प कार्ड प्लेयर नहीं बताया, लेकिन अगर मैं कोई ट्रम्प कार्ड आपको बताता हूं ना, तो उसमें सबसे पहला चॉइस सरफराज अहमद होगा, स्पेशली पहली बैटिंग भी। अच्छा प्लेयर है, टी ट्वेंटी का बेहतरीन प्लेयर है लिटरली, बस बैटिंग आ जाए, बंदा अच्छा है। अब ये क्या है, मेनली क्या है, अगर ज़्यादा स्कोर नहीं होता है तो ये दोनों के दोनों ही तीन मान लो, चार मान लो, ये चेंज कर जाते हैं। उसके बाद फिर मोहम्मद वसीम, अबरार अहमद, मोहम्मद आमिर, हसनैन और वहीं पे अकील हुसैन, ये टीम की एक्सपेक्टेड लाइन है। अकील हुसैन भी ऊपर आ सकता है, ठीक है, वसीम से ऊपर आपको अकील हुसैन भी देखने को मिल सकता है। इनकी बॉलिंग अटैक को अगर हम देखते हैं तो एक दो तीन चार पाँच, ये पांच इनके प्रॉपर मेन बॉलर है, बहुत ही कम चांस है कि कोई बॉलिंग करेगा। हाँ, अगर सामने वाली टीम में लेफ्ट हैंडेड ज़्यादा है तो उस केस में आपको यहाँ पे क्या नाम है अपना सऊद शकील भी बॉलिंग करता हुआ नजर आ सकता है, क्योंकि ये ऑफ स्पिनर है और लेफ्टी अगर ज़्यादा हुए तो वो करेगा। और यहाँ पे भी ध्यान देना, तीन तीन लेफ्टी है तो सामने से जो भी ऑफ स्पिनर हो वो भी बॉलिंग करेगा। इवन ये जो अकील हुसैन है ना, ये भी लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, तो अगर ये भी टॉप में आएगा तो टॉप फोर हो जाएंगे। तो यहाँ पे भी लेफ्टी ज़्यादा है तो जो सामने वाली टीम से ऑफ स्पिनर बॉलर है ना, अब कौन है वो मैं आपको दिखाऊंगा अभी, वो मस्ट नीडेड होगा, ये चीज़ ध्यान देना, क्योंकि रिली रोसो भी टॉप ऑर्डर में आएगा और सऊद शकील ओपन करेगा ही करेगा। तो ये कंफर्म है कि सामने वाली टीम को ऑफ स्पिनर मस्ट नीडेड होगा। और इसलिए मैंने डैन मोस्टली को भी लिया था, क्योंकि वो ऑफ स्पिनर यहाँ तीन, अब वो बात अलग है कि विकेट नहीं गए, वरना आप देखो बॉलिंग उस बंदे ने पूरे तीन ओवर की थी, चार भी करता लेकिन विकेट मिले नहीं, आखिरी ओवर में ज़्यादा रन पिट गए थे, तो उस केस में क्या है उनको ओवर मिला नहीं था, ठीक है। अब ये इनके हो गए पांच मेन बॉलर और छठा मैंने बता ही दिया। बेंच में आप देखोगे तो इनके काफ़ी प्लेयर है, लेकिन चांस कम है क्योंकि टीम जीत के आ रही है। एक बार हारती तो चेंज की पॉसिबिलिटी भी थी, लेकिन हारी नहीं है। अकील हुसैन, मोहम्मद हसनैन, ये दोनों प्लेयर जो है पावर प्ले में आएंगे और मोहम्मद आमिर भी आएगा। और डेथ ओवर्स में मोहम्मद हसनैन, मोहम्मद वसीम और मोहम्मद हसनैन, ये तीन डेथ ओवर्स के अंदर आने वाले हैं। अब यहाँ से हम देखते हैं कि प्लेयरों का वेन्यू का और क्या नाम है, मतलब इस टीम के अगेंस्ट कैसा रिकॉर्ड है। देखिए सबसे पहले जेसन रॉय की बात आती है तो वर्सेस में इस बंदे ने दो कमाल की इनिंग भी खेली है और तीन में ये फ्लॉप भी रहा है। लेकिन वेन्यू की हम बात करते हैं तो वेन्यू के पिछले जो मैचेस इन्होंने खेले अच्छा खासा परफॉर्मेंस है।
उसके अलावा सऊद शकील की हम बात करते हैं, देखिए इसी वेन्यू पे था जो इनका क्वेटा का पहला मैच था ना कल का, तो इसने पिचहत्तर बनाए थे, इसने चौहत्तर रन बनाए थे। सऊद शकील का जो मतलब टीम के अगेंस्ट है ना वो पहला मैच होगा। Then रिली रोसो की हम बात करते हैं, एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है और जिस तरीके का ये विकेट है ना बहुत अच्छा बैटिंग विकेट है, तो अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर बन चुका है। इनका रिकॉर्ड तो हालांकि उतना कुछ इफेक्टिव भी नहीं है, बट स्टिल ये इंपॉर्टेंट प्लेयर है। शारफिन रदरफोर्ड को मिनी जीएल वगैरह में आप ट्राई करोगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि बंदा चौथे पे मोस्टली तभी आएगा जब ये दोनों या कोई भी एक प्लेयर टिका रहा है और अच्छा खासा हिटिंग चला जाए, सोलह सत्रह ओवर तक मतलब दूसरा विकेट जाए तब ये आएगा, वरना मोस्ट लाइकली अगर ये दोनों जल्दी चले गए ना तो छठे से सातवें पे आएगा ये। फिर ख्वाजा नाफे एमर्जिंग प्लेयर है इस टीम का। सरफराज अहमद है, बहुत अच्छा प्लेयर है, ट्रम्प कार्ड बोलता मैं इसको, लेकिन क्या है ना बैटिंग डाउन है और अगर मान लो ये दोनों ही दोनों स्कोर पूरा चेंज कर गए तो कोई काम का नहीं होगा। ट्रम्प है लेकिन उतना बड़ा भी नहीं है कि ये इसको लिया ही जाए। हाँ लेकिन मिनी जीएल वगैरह में आप कंफर्म टीम में लेना। देन मोहम्मद वसीम है, टीम की पहली बॉलिंग पे वाइस कैप्टन का ऑप्शन, क्योंकि कंफर्म डेथ में आएगा और विकेट टेकर भी है। उसके बाद अबरार अहमद है, अबरार अहमद की हम बात करते हैं तो पिछले दो मतलब जो मैच था उसमें दो विकेट लिए, एक विकेट उससे पिछले मैच में इसी वेन्यू पे अगेंस्ट में एक विकेट है। और मोहम्मद आमिर की हम बात करते हैं, एक विकेट टेकर नेचर का बॉलर, पहली बॉलिंग पे हालांकि ये बैटिंग विकेट है, अगर जहां बॉलिंग विकेट हो ना वहां ये कैप्टनसी का बेस्ट चॉइस होता है, बट स्टिल आपके लिए मस्ट नीडेड होगा, चाहे बैटिंग करे टीम चाहे बॉलिंग करे। अगर बॉलिंग करती है तब तो कंफर्म टीम में लेना, एक बार के लिए बैटिंग फर्स्ट पे चलो, चेंजिंग विकेट है, अगर मतलब वहाँ पे पेसर्स के लिए हेल्प नहीं हुई तो ज़्यादा इफेक्टिव जाएगा नहीं, और ये डायरेक्ट एल बी डब्ल्यू के लिए जाता है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट भी है और इसलिए ये ख़राब भी है, क्योंकि अगर एल बी डब्ल्यू गया तो सीधा भाई आपको बताइए सैंतीस पॉइंट आते हैं डायरेक्टली, दो भी करे आराम से dream team में कंफर्म आएगा। और बैट्समैन को पचास पॉइंट लेने के लिए कम से कम तीस रन तो बनाने ही पड़ेंगे, उससे पहले तो मिलेंगे नहीं। उसके बाद मोहम्मद हसनैन है और अकील हुसैन है, ये दो और प्लेयर है। हसनैन का रिकॉर्ड मतलब एवरेज है दोनों जगह, और अकील हुसैन ने एक ही मैच खेला वेन्यू पे भी और अगेंस्ट भी। फिर उसके ये बेंच के प्लेयर है, अब चांसेस तो कम ही है, मैंने बता ही दिया क्योंकि टीम जीत के आ रही है, एक बार हारती तो फिर भी चलो चेंज की पॉसिबिलिटी बनती थी। पिछले मैच में टीम के सबसे ज़्यादा स्कोर करने वाले प्लेयर इनके दोनों ओपनर थे, जेसन रॉय और सऊद शकील। और उसके अलावा बॉलिंग अटैक में देखोगे तो मोहम्मद हसनैन सबसे बेकार बॉलर रहे थे, वसीम थे सबसे बेकार तो, लेकिन आ, मतलब मेनली क्या है वसीम को विकेट मिल गया था। फिर उसके अलावा दो ओवर मतलब चार ओवर में दो विकेट इनको, आमिर को एक विकेट और अकील हुसैन को एक विकेट। उसके अलावा अब हम बात करते हैं सेकंड टीम की, जो काफ़ी अच्छी टीम है और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इनका मेन जो आ, मतलब तुरप का इक्का बोलते हैं ना टीम का, कि हाँ भाई ये हमारे पास अवेलेबल है, तो इनके पास जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ना वो इनकी बॉलिंग है। इनकी बॉलिंग की वजह से ये टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। हालांकि पिछले मैच में इनकी बॉलिंग फ्लॉप रही और यही रीज़न है कि टीम हार के आ रही है। देखिए साहिबजादा फरहान फ़खर जमान के साथ ओपन करेगा, फिर डसन है, फिर अब्दुल्ला शफीक है, सिकंदर रज़ा टीम के साथ जुड़ चुके हैं, तो इसका मतलब है कि कैप्टनसी के सबसे बेस्ट चॉइस अगर कोई प्लेयर है तो रजा है, क्योंकि सामने से तीन लेफ्टी है और एकमात्र ऑफ स्पिनर जो विकेट टेकर नेचर का बॉलर हो और फिर सबसे बेस्ट चॉइस हो कैप्टन में, वो रजा ही है। तो अब जो कैप्टनसी को थोड़ा आपको कंफ्यूजन थी कि किसको कैप्टन बनाए किसको नहीं बनाए, सबको भूल जाना, डायरेक्ट कैप्टन बना देना सिकंदर रजा को। उसके बाद ट्यूकर है, डेविड वीजा, शाहीन आफरीदी, जहानादत खान, फिर हारिस रऊफ और जमन खान। ये एक्सपेक्टेड लाइनअप है टीम की बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग। और इनके बेंच के प्लेयर आप देखोगे तो ये इनके बेंच के प्लेयर है जिसमें काफ़ी कम चांस है कि कोई भी खेलेगा। हाँ, अगर इंजर्ड वगैरह हो तो बात अलग है। देखिए शाहीन आफरीदी, जमन खान और जहानत खान को मैंने इसलिए दिया हुआ है क्योंकि वहाँ पे लेफ्टी जो सऊद शकील है वो खेलेगा, तो ये क्या इमर्जिंग प्लेयर है और अच्छा भी है, है ना। तो या तो ये करे पावर प्ले में, या अगर ये नहीं करता है तो उस केस में सिकंदर रजा भी पावर प्ले में आ सकता है। शाहीन का तो कंफर्म है ही, वो जमन और क्या नाम है रजा और क्या नाम है जहानत खान में से कोई एक आएगा। हारिस रऊफ कंफर्म डेथ में आएगा जमन और शाहीन आफरीदी के साथ। आप देखते हैं प्लेयरों का रिकॉर्ड। देखिए सबसे पहले साहिबजादा फरहान की हम बात करते हैं। पिछले मैच में बंदे ने बहुत अच्छी इनिंग खेली थी, सत्तावन रन की इनिंग, और उसके अलावा इस टीम के अगेंस्ट इनका पहला मैच होगा। फ़खर जमान एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर, तो बट मेनली क्या है ना, ये आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कब होगा, जब ये टीम पहले बॉलिंग करे। आप देखना मोस्ट ऑफ द टाइम अब जो इसका परफॉर्मेंस आता है ना वो सेकंड इनिंग में आता है, चेजिंग में बहुत अच्छा रहता है और ओपन भी कर रहा है तो पूरा मौका है बंदे के पास, और सामने से कोई ऑफ स्पिनर इतना क्वालिटी वाला भी नहीं है। तो मैं तो बोलूंगा आप इनको कंफर्म टीम में लेना। बाकी इनको आउट करने के लिए सऊद शकील बॉलिंग के लिए आएगा कंफर्म, अगर ये आउट नहीं होता है सऊद शकील कंफर्म बॉलिंग करेगा। फिर डसन है, 71 रन की अच्छी खासी नहीं खेली थी इस वेन्यू पे। फिर अब्दुल्ला शफीक है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, बैटिंग हालांकि चौथे नंबर पे बट स्टिल इंपॉर्टेंट होगा। Then Sikandar Raza captain material player, even direct captain कर देना। उसके बाद लोरकन ट्यूकर है, दो मैच खेला है जिसमें मतलब दोनों वेन्यू पे और अगेंस्ट पहला मैच होगा। डेविड वीजा जिन्होंने देखिए मैचेस जो खेले हुए हैं उसमें परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है, लेकिन माइनस पॉइंट ये कि ओवर्स की कटिंग हो सकती है क्योंकि ये एज ए सिक्स और सेवन्थ बॉलर खेलेंगे और इस कंडीशन में इंपॉर्टेंट होंगे नहीं। हाँ, ये टीम अगर पहले बैटिंग करती है तो आप इनको मिनी जीएल वगैरह में ट्राई कर सकते हो, बैटिंग करती है तो। उसके बाद शाहीन आफरीदी है डायरेक्ट कैप्टन, अगर पहली बॉलिंग आए तो, और बैटिंग आए तो फिर एज अ नॉर्मल प्लेयर। उसके बाद जहानत खान है मिनी जीएल का प्लेयर। उसके बाद हारिस रऊफ है। हारिस रऊफ की देखिए मैं आपको एक माइनस पॉइंट बता देता हूँ कि जब ये पिटता है ना तो इससे बुरा कोई पिटता नहीं है, और जब ये परफॉर्मेंस दिखाता है तो ये बेहतरीन परफॉर्मेंस रहती है इनकी। ओवरऑल मतलब स्मॉल लीग की टीम में लेना है ये तो कंफर्म है, भले ही चाहे पिछले मैच में फ्लॉप रहा हो लेकिन इंपॉर्टेंट तो है। फिर जमान खान की बात आती है, ये भी एक विकेट टेकर नेचर का बॉलर है, टीम की पहली बॉलिंग पे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, और ये बेंच के प्लेयर है जिसमें काफ़ी कम चांस है कि कोई भी प्लेयर खेलने वाला है। नौ अब हम बात करते हैं स्कोर कार्ड की।
तो पिछले मैच में सबसे ज़्यादा स्कोर करने वाले प्लेयर साहिबज़ादा फरहान और आरवी डसन थे। और बॉलिंग की हम बात करते हैं तो देखिए बॉलिंग में एक विकेट सलमान फैयाज को मिला और एक विकेट जमन खान को मिला। बाकी के प्लेयर जिन्होंने बॉलिंग की किसी को विकेट मिला नहीं था। तो सलमान फैयाज की जगह बस आपको सिकंदर रज़ा देखने को मिलेंगे। उसके बाद प्लेयर्स बैटल देखते हैं तो जेसन रॉय का प्लेयर बैटल आपको देखने को मिलेगा शाहीन आफरीदी से, फिर सऊद शकील का आपको देखने को मिलेगा सिकंदर रज़ा से, फिर शारफिन रदरफोर्ड का हारिस रऊफ से, फिर साहिबज़ादा फरहान का मोहम्मद आमिर से, एंड डसन का अकील हुसैन और फ़खर ज़मान का मोहम्मद हसनैन से भी और फ़खर ज़मान का सऊद शकील से भी। ये कुछ बैटल्स है जिनको ध्यान में रख के आप कॉम्बिनेशंस में रोटेशन कर सकते हो। Now guys अब हम देखते हैं गिव अवे। देखिए फर्स्ट, सेकंड और थर्ड लाइक ये जो विनर्स आए हैं ना, ये फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ जीते हैं। मैं आपको क्लियर कर दूं यहीं पे, बाद में ऐसा ना हो कि भाई गिव अवे तो बड़ा था। फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ तीनों बंदे जीते हैं। अब बचे दो गिव अवे। अब ये पहला पाँच हज़ार का क्वेश्चन गिव अवे, तो मैं आप लोगों से चार क्वेश्चन पूछ रहा हूं। अगर ये चार क्वेश्चन का आंसर आप सही दे देते हो तो भाई मेरी तरफ से कॉन्ग्रेचुलेशन, क्योंकि आप पाँच हज़ार रुपये विन करोगे। ऑस्ट्रेलिया और वेस्ट इंडीज का गिव अवे बचा हुआ है जो मोस्ट लाइकली कल फिनिश हो जाएगा, वो मतलब कल क्लियर हो जाएगा। तो ये पाँच हज़ार का गिव अवे जो है ना, इसमें चार जो क्वेश्चन है उसमें पहला क्वेश्चन ये है कि सबसे ज़्यादा लाइक, सॉरी देखिए लाइक एक बार ये भी कर लेता हूँ मैं, एक जो मैंने गिव अवे किया था आपको पता हो तो, जिसके कमेंट में सबसे ज़्यादा लाइक है वो मैंने हटा दिया है, ठीक है। ये मैं आपको आखिरी में बताऊंगा, पहले एक बार ये क्लियर कर देता हूँ। जो प्रोडक्ट का गिव अवे, यानी कि देखिए ईयरबड्स का गिव अवे इस वीडियो में जो कैसे आप विन कर सकते हो। देखिए ये जो मैच होगा ना, ठीक है, इस मैच में जैसे कोई भी एक प्लेयर, जैसे फॉर एग्जांपल जेसन रॉय ले लो, ठीक है, जेसन रॉय को ही ले लेते हैं, ठीक है, या कैप्टन को ले लेते हैं सिकंदर रजा, जिसको मैं कैप्टन बनाऊंगा। चलो सिकंदर रजा को ले लेते हैं। देखिए सिकंदर रजा इस मैच में कितने Dream11 पॉइंट देगा, कितने Dream11 पॉइंट देगा, जिसका आंसर सही होता है एग्जैक्ट पॉइंट और जिसका आंसर सबसे पहले होगा वो विनर है। देखिए आंसर जैसे मान लो अभी सौ है, अब विनर दो आते हैं, ठीक है, ऐसा हो सकता है ना कि एक ही आंसर के दो, मतलब एक ही क्वेश्चन के दो विनर आ सकते हैं, बिल्कुल आ सकते हैं। तो मैं जो प्राइस दूंगा ना वो उसको दूंगा जिसने पहले कमेंट किया। जैसे मान लो कि आप हो, आपने कमेंट किया पाँच बजे और एक बंदे ने पाँच बज के दो मिनट पे कमेंट किया, सही आंसर दोनों का, विनर केवल पाँच बजे जिसने किया वो आएगा, ठीक है। यानी कि जिसके कमेंट की टाइमिंग पहले होगी वो विनर है। अब क्वेश्चन तो पता लग ही गया कि इस मैच में सिकंदर रजा कितने पॉइंट देगा। ये अगर आप सही आंसर प्रेडिक्ट करते हो तो ईयरबड्स आपकी होगी। अब बचे पाँच हज़ार के गिव अवे की हम बात कर लेते हैं। तो पाँच हज़ार का गिव अवे देखिए ये है, इसमें मैं आपसे चार क्वेश्चन पूछूंगा। सबसे ज़्यादा इस मैच में रन कौन बनाएगा, सबसे ज़्यादा विकेट कौन लेगा, सबसे ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट किसके होंगे और सबसे कम फैंटेसी पॉइंट किसके होंगे। ये चार क्वेश्चन है, जिसने भी सही आंसर दिया उसको मेरी तरफ से और पूरी IKM family की तरफ से कॉन्ग्रेचुलेशन, क्योंकि पाँच हज़ार रुपये उसके अकाउंट में आने वाले हैं। इतना जरूर ध्यान रख लेना गिव अवे केवल उन लोगों के लिए है जो चैनल के सब्सक्राइबर्स है और जिन्होंने चैनल का लोगो लगा रखा है। फर्स्ट सेकंड थर्ड ये विनर, अगर मान लो कोई बंदा है जिसने फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों लाइक और कमेंट किए लेकिन लोगो नहीं है तो प्राइज नहीं मिलेगा। चाहे फिर चौथा बंदा जिसने लोगो लगा रखा है ना वो तीसरे में ऐड हो जाएगा। ध्यान रखना, लोगो जरूर लगा लेना। ये विनर्स ये जो भी आएंगे ना ये लोगो लगे हुए होने चाहिए। अगर किसी का आंसर सही है टाइमिंग से पहले भी लेकिन लोगो नहीं लग रहा है, प्राइज नहीं मिलेगा, ये ध्यान देना। सेम डे में गिव अवे मैं ट्राई करूंगा क्लियर हो, लेकिन ये क्या है रात का मैच है तो काफ़ी एंड मोमेंट पे भाई पता लगेगा कि मैच फिनिश होने के बाद कितने पॉइंट है। तो सेम डे में क्लियर तो मोस्ट प्रोबेबली होगा नहीं, क्योंकि भाई रात को लगभग मान लो साढ़े सात बजे मैच स्टार्ट हो रहा है, चार घंटे तो चलेगा, साढ़े ग्यारह के समथिंग। तो अगर मैं मैं भी क्लियर कर दूँ ना आपकी तरफ से रेस्पॉन्स नहीं आ पाएगा। तो कल जो वीडियो आएगी ना उससे पहले पता लग जाएगा कि ये विनर्स है और उनको नंबर डालने पड़ेंगे। मतलब ये कंफर्म है कि एक दिन में हो तो जाएगा लेकिन वो अगला दिन आ जाएगा, ठीक है। तो और बाकी सिंगल कमेंट अलाउड है, ऐसा ना हो कि आप दस दस बीस बीस कमेंट करो। बाकी आप उसके अलावा चैनल को जिसने सब्सक्राइब नहीं किया वो कर ले ताकि आने वाले वीडियोस मिले, और चैनल ये जो गिव अवे चल रहा है वो भी उन्हीं के लिए जो सब्सक्राइबर्स है। चलिए टीम देखते हैं। तो फाइनल टीम मिलेगी आपको Telegram Channel पे, जिसका लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट बॉक्स में मैंने दिया हुआ है, जहां से भी मतलब आपका मन करे आप ज्वाइन कर सकते हो। और ज्वाइन करना ही है क्योंकि जिस टीम के साथ मैं इन्वेस्टमेंट करूंगा वो आपको यहीं पे मिलेगी। चलो फिलहाल के लिए डेमो टीम क्या रहने वाली है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए विकेट कीपिंग सेक्शन में वैसे तो तीन ऑप्शन है, ट्यूकर, सरफराज और क्या नाम है आपका साहिबजादा फरहान। तो मैंने फरहान को लिया हुआ है क्योंकि बैटिंग विकेट है लगभग और बंदा ओपनर प्लेयर है और फिर मोस्ट ऑफ द यूजर्स के पास यही आने वाला है। और सरफराज की क्या है, बैटिंग डाउन आएगी तो मैं उतना अभी इस मैच में सजेस्ट करूंगा नहीं। फिर आ जाइए आप बैटिंग सेक्शन में, तो जेसन रॉय, क्योंकि ये बैटिंग विकेट है और मैं उसी हिसाब से टीम बना रहा हूँ। रिली रोसो, फखर जमान, उसके अलावा डसन और हमारा अब्दुल्ला शफीक। फिर आ जाइए ऑलराउंडर सेक्शन में, ऑलराउंडर सेक्शन में आने के बाद सिकंदर रजा को तो भूल जाना मत, और यहाँ पे सऊद शकील, और बॉलिंग में आने के बाद यहाँ पे मोहम्मद वसीम, शाहीन आफरीदी और आपका हारिस रऊफ। ये मेरी टीम है इस मैच के लिए स्मॉल लीग की। और अगर कैप्टन एंड वाइस कैप्टन की हम बात करते हैं तो कैप्टन मेरा सिकंदर रजा है और वाइस कैप्टन मैं, देखिए मैं आपको एक चीज़ बता दूं, अगर टीम बैटिंग करती है ठीक है रजा की, तो वीसी के दो ऑप्शन है, जिसमें पहला ऑप्शन तो आप क्या कर सकते हो, फखर जमान को भी कर सकते हो, ठीक है, और मतलब जो दूसरा ऑप्शन है वो आप कर सकते हो सऊद शकील या जेसन रॉय, ये ऑप्शन है आपके पास जो मतलब अदर वीसी के ऑप्शन है। लेकिन अगर पहले बॉलिंग करती है फखर जमान की टीम या लाहौर कलंदर्स भी बोल सकता हूं, तो फिर वीसी या कैप्टन शाहीन आफरीदी को कर देना, ये मतलब दोनों ही कर सकते हो उस कंडीशन में। और थोड़ा डिफरेंट कैप्टन वाइस कैप्टन करना है तो फिर हारिस रऊफ है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा डिफरेंट हो जाएगा। रज़ा को इसलिए किया हुआ है क्योंकि रज़ा आपको शानदार परफॉर्मेंस दिखा के आ रहा है अभी, तो फॉर्म भी अच्छी है और कंफर्म चार ओवर करेगा क्योंकि तीन प्रॉपर लेफ्ट हैंडेड तगड़े प्लेयर खेल रहे हैं।
और रज़ा के चार ओवर भी और फिर पांचवें भी बैटिंग आई जाएगी। तो मतलब सबसे बेस्ट तो रज़ा ही है, इसलिए मैंने किया हुआ है। बाकी वीसी में देखिए शाहीन आफरीदी, फ़खर जमान एंड डसन डो, ये ऑप्शन है रॉय वगैरह जिनको आप कर सकते हो। फिलहाल कैप्टन रज़ा है, वाइस कैप्टन शाहीन आफरीदी। बाकी जो भी मेरी टीम में चेंजेस होंगे, अभी फिलहाल कैप्टन ये रज़ा और वीसी शाहीन आफरीदी, बाकी जो भी मेरी टीम में चेंजेस होंगे मैं आपको उसका इन्फॉर्मेशन जो है वो टेलीग्राम पे दे दूंगा। तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना और गिव अवे में ज़रूर पार्टिसिपेट करना, और आने वाली वीडियोस में भी इसी तरीके की गिव अवेज रहेंगे, तो जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो भी कर लेना, ठीक है। Thank you दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।